Dobara garm Karke Na khaenge chijen, वरना आपको सहना पड़ सकता है बहुत भारी नुकसान। नंबर वन, चावल को कभी भी दोबारा गर्म करके ना खाएं, क्योंकि इससे एसिडिटी और कई चीज़ें ऐसी होती, बीमारियां इंसान को लग सकती हैं और फूड पॉइजनिंग भी हो सकती है। नंबर दो, उबले हुए आलू को हम बार बार गर्म करके खाते हैं और ऐसा ना करें, क्योंकि ये सेहत के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। उबले हुए आलू को हम गर्म करके खाते हैं तो उससे हमें, उससे भी एसिडिटी, बैक्टीरिया जैसी बीमारियों का खतरा हमेशा बना रहता है। नंबर तीन, अगर हम पालक को बार बार गर्म करके खाते हैं तो उससे हमारे सेहत के लिए बेहद खतरा बन सकता है। जैसे कि सबसे बड़ी बीमारी कैंसर, तो पालक को बार बार गर्म करके खाने से हमें कैंसर तक की बीमारी हो सकती है। नंबर चार, तेल को हम कई बार अक्सर होता है घर पे पूड़ी बनानी है, पकौड़ियाँ तलनी हैं, डिप वाली कई आइटमें हमें जो है फ्राई आइटमें करनी पड़ती हैं, तो उसके लिए हम तेल ज़्यादा डाल लेते हैं। बाद में फिर उसी ही तेल को हम, बचे हुए तेल को हम इस्तेमाल में लाते हैं और ऐसा करने से भी सेहत के लिए बहुत खतरा है, सेहत ख़राब हो सकती है। तो दोस्तों, नंबर पाँच, हम घर में कई बार चिकन बनाते हैं तो ज़्यादा बना लेते हैं, फिर उसको बार बार गर्म करके खाते हैं, तो ऐसा ना करें। चिकन को बार बार गर्म करके खाने से हमेशा हाजमे की प्रॉब्लम होती है, वो पचता नहीं है, वो पाचन तंत्र के लिए खतरनाक।